Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। Friends, आज हम इस video में भारतीय रेलवे में आप जॉब कैसे ले सकते हैं इसके बारे में जानेंगे। भारतीय रेलवे में अगर आप जॉब पाना चाहते हैं तो आपकी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग आप group A B C D four group में डिवाइडेड रहती हैं पोस्ट। सो जो ग्रुप है उसमें आप अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग किस ग्रुप के लिए आवेदन कर सकते हैं, इनके लिए किस तरह से एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाता है, एलिजिबिलिटी क्या रहती है, किस ग्रुप में आप आवेदन कर सकेंगे, ये सारी जानकारी मैं आपको इस video में दूंगी। सो video को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप channel पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं या channel पर आपने अब तक subscribe नहीं किया है, channel को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको government job vacancies and courses के notification टाइम से मिल सकेंगे। साथ ही second channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, जहां पर GK, Hindi riddles, reasoning questions, puzzles मैं लाती रहती हूं, तो अगर आप इसमें इंटरेस्ट रखते हैं उसको भी विजिट कीजिए, पसंद आए तो उसको subscribe कीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो Friends, अगर आप रेलवे में जॉब करना चाहते हैं तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर दूं कि जो रेलवे में वैकेंसीज आती हैं वो tenth pass, twelfth pass, graduation या मेडिकल या इंजीनियरिंग फील्ड में आपने ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ है तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। आपके लिए वैकेंसीज आती हैं। So tenth, twelfth, graduation and professional courses में आपने ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ है तो भी आप रेलवे में अगर आपका इंटरेस्ट है, आप रेलवे में जॉब लेना चाहते हैं तो वैकेंसीज निकलती हैं, आप आवेदन कर सकते हैं। फोर ग्रुप में इसको डिवाइड किया गया है, हम स्टेप बाय स्टेप सारे ग्रुप को क्लियर करते हैं। सो चलिए सबसे पहले यहाँ पर लेंगे group a. Group A और बी मैं आपको बता दूं ऑफिशियल रैंक में आते हैं। Group a की भर्ती यूपीएससी के माध्यम से की जाती है, जिसमें आपको civil service exam, engineering service exam या कंबाइंड मेडिकल एग्ज़ाम देना होता है। सो ये यूपीएससी के द्वारा कराया जाता है। रेलवे भर्ती बोर्ड, जो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड है, उसके द्वारा ये भर्ती नहीं की जाती है। यूपीएससी इसके लिए एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है। एंड ये एग्ज़ाम देने के लिए जो group a की वैकेंसीज़ हैं उसमें अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो इसके लिए एलिजिबिलिटी आपकी इंजीनियरिंग, एमबीबीएस या एमएससी आपने पोस्ट ग्रेजुएशन आपके पास है तब आप यहाँ पर एलिजिबल रहते हैं, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। सो इसके लिए आपको यूपीएससी के अपडेट चेक करते रहेगा अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं और आवेदन करना चाहते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पर देखेंगे ग्रुप बी की। सो group बी के लिए मैं आपको बता दूं कि जो रेलवे में ग्रुप बी की वैकेंसीज या पोस्ट रहती हैं उस पर भर्ती नहीं की जाती है। ग्रुप बी के लिए भर्ती नहीं होती है रेलवे की तरफ से। जो group c पर भर्ती की जाती है उसके बाद जो प्रमोट किए जाते हैं, प्रमोशंस के बाद में ग्रुप बी पर रैंक किए जाते हैं। सो ग्रुप बी के जो भी ऑफिसर्स रहते हैं वो group c से ही प्रमोट करके आते हैं। ग्रुप बी के लिए कोई वैकेंसीज नहीं आती है। अब हम देखते हैं group c के लिए।
सो group c की जो पोस्ट है वो नॉन गजेटेड सबऑर्डिनेट पोस्ट के अंतर्गत आती है, group c और d दोनों का। इसके लिए अगर हम क्वालिफिकेशन देखें तो ट्वेल्थ पास एंड ग्रेजुएशन मांगा जाता है पोस्ट के अकॉर्डिंग। सो आप यहाँ पर ट्वेल्थ पास या ग्रेजुएशन है तब आप railway group c के लिए आवेदन कर सकेंगे। group c के अंतर्गत जो पोस्ट रहती है, अगर हम देखें स्टेशन मास्टर, सहायक station master, ticket collector, loco pilot, guard, traffic apprentice, इसके अलावा भी कुछ पोस्ट होती हैं जिन पर आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। अब इसके लिए आप आवेदन कैसे करेंगे या एग्ज़ाम किस तरह से होता है वो देख लेते हैं। तो आरआरबी के द्वारा, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के द्वारा आवेदन की आमंत्रित किए जाते हैं, भर्ती की जाती है हर साल। group c और ग्रुप d के लिए बहुत बड़ी संख्या में वैकेंसीज निकलती हैं। सो आप आरआरबी की जो ऑफिशियल साइट है उस पर लेटेस्ट अपडेट चेक करते रहें, उस पर वैकेंसीज हर साल निकलती हैं। साथ में मैं आपको बता दूं group c की जो पोस्ट है, आप देख रहे हैं station master, ticket collector, loco pilot, guard, traffic apprentice, इन सब पर मैंने सेपरेट वीडियो अपलोड किया हुआ है। अगर आपने अब तक चेक नहीं किया है, लिंक आपको आई बटन एंड एंड स्क्रीन पर मिलेगी, आप वहां से इनको चेक कर लीजिएगा। सेपरेट वीडियो है, फुली एक्सप्लेन किया है, आप जरूर इनको विजिट कीजिएगा। चलिए अब हम नेक्स्ट देखते हैं ग्रुप d। ग्रुप d के लिए कौन आवेदन कर सकता है, तो इसके लिए जो एलिजिबिलिटी है वो टेंथ या आईटीआई है। टेंथ और आईटीआई एलिजिबिलिटी रखी गई है, टेंथ के बेस पर भी भर्ती होती है और आईटीआई भी मांगा जाता है। यहाँ पर जो वैकेंसीज हैं उसमें helper, hospital attendant, gateman, porter, trackman, paintsman, ये वैकेंसीज हैं। कुछ अदर पोस्ट भी रहती हैं जिन पर मैंने वीडियो अपलोड किया है ग्रुप d के लिए, सो वो भी आप एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। ग्रुप d के अंतर्गत जितनी भी पोस्ट आती हैं उन सब का वर्क क्या रहता है उस वीडियो में मैंने फुली एक्सप्लेन किया है। तो अगर आप ग्रुप d के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहते हैं उस वीडियो को ज़रूर विजिट कीजिएगा। ग्रुप d की भर्ती के लिए अगर हम देखें किस तरह से आवेदन होता है, कहाँ से कौन एग्जाम कंडक्ट कराता है, तो ये भर्ती भी आरआरबी के द्वारा कराई जाती है। Railway recruitment board, group C and group D दोनों की भर्ती रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के द्वारा कराई जाती है। सो आप अपडेट चेक करते रहेगा या चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा तो notification आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट हम यहाँ पर मैं आपको बताऊँ group c और d के लिए जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो क्या रहता है। तो इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर के लिए मैं सेपरेट वीडियो अपलोड की हूँ, यहाँ पर आपको शॉर्ट में बता दूँ। इसके लिए सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, जो एमसीक्यूज टाइप्स क्वेश्चन रहते हैं, मल्टीपल क्वेश्चन ऑप्शंस वाले। सो उसमें से आपको चूज़ करना रहता है, करेक्ट आंसर आपको देना होता है। इसमें जो आपसे क्वेश्चन किए जाते हैं वो reasoning, math, general knowledge, English type के क्वेश्चन आते हैं, इससे क्वेश्चन आपको किए जाते हैं। सो ये रहा इसका एग्ज़ाम पैटर्न। साथ में अब मैं आपको यहाँ पर रेलवे रिक्रूटमेंट में आपको बता दूं कि रेलवे में group a b c d में भर्ती होती है। इसके अलावा कोटा के स्पेशल कोटा के अंतर्गत भी भर्ती होती है। रेलवे में स्कूल होते हैं, रेलवे स्कूल, उसमें भी टीचर की नियुक्ति की जाती है। PGT, TGT, librarian, primary teacher भर्ती की जाती है। तो अगर आपका टीचर बनने का सपना है और रेलवे में आप जॉब लेना चाहते हैं रेलवे स्कूल में, तो भी वैकेंसीज निकलती हैं। हालांकि स्कूल कम है, वैकेंसीज कम आती हैं, लेकिन अगर आप करते हैं और वैकेंसीज आती हैं तो आप ज़रूर इसमें ट्राई कीजिएगा।
सो friends, ये जानकारी थी रेलवे में भर्ती आप कैसे हो सकते हैं, किस किस ग्रुप की पोस्ट रहती है, क्या क्वालिफिकेशन रहती है ग्रुप के अकॉर्डिंग। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो या हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि notification आपको टाइम से मिल सकेगा। Thank you.